हलो जी गुड मोर्म लामरा मित्स haben Right तरां क? साथ हुम के और को में नेपाल कंट्रीमेर, नेपाल के किस जगे पे है झाल हम हैं अभी हम पराप इस विssen से कहा हैं गौतम बुद्ध की नगरी में इदर आओ तो फिलाल अभी हम लोग लूंबनी में है और इदर खड़ी हमारी गाड़ी सब लोग जल्दी जल्दी नीकलो चलते हैं इतना इद बहुत लेजी हैं इतका लेजी हैं कि कुछ कहा यह नहीं जा सकता हमको लग रहा है यह लोग प्लेस है तो हम लोग जा रहे हैं उनके बर्थ प्लेस पे घुमने के लिए मंदिर उसका सामने मंदिर सामने है तो मंदिर जा रहे हैं और चीज और भाईयों मुबाइल बचाना पड़ेगा बंदरों से यह देखो वना बंदर आएंगे हमारा फोन खिश के लग चले और हम जब रात में आगा थे तो पता ने किस किस रास्ते से आएं इसी तरए हैं इसी तरे हैं पहुच गये हैं तो अब ही चलते हैं जब वापस होंगे तो जो सारी जानकारी होगी हम आपको देते रहेंगे चलो चलो तो सचल बंदरू आइब घर देखना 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 एक बाइट गिरते भी नहीं जहां पर यूज कर सकते हैं बहुत बड़ा वाश्रूम में लेडिस जैंस दोनों अगर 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 आपको अपके अंदर से कुछ इच्छा आती है तो आप अपनी साफ से वहां चार्ड दे सकते हो कोई पैसा मांगा नहीं जाएगा आपसे लेकिन वहां पर है लेकिन आप चाहा तो भी नादों कोई दिक्कत नहीं और यहां पर है आई थिंग लुमनी वर्ड पीस एंड हार्मोनी विजिटर सेंटर इसके अंदर बड़ी बड़ी एलेडी टीवी लगी है जिसमें गौतम मुद्र के बारे में सारे चीज़ गया है यहां जो यहां बहुत धरम मतलब में पूरा अपना बहुत मतलब समर्फित कर देते हैं कंचन यह पुरा साथ गाउं में बना हुआ है अब आपको एक इंट्रेस्टिंग चीज़ बताऊं यह लगभग स्री लंका मलेसिया थाइलेंड हर देश के मंदिर यहां पर ब होना है काफी बड़ा है इसका अगर बोटिंग भी होता है में अगर बोटिंग करने का सब्भाग प्राफ्टिवा कंचन दी के तरफ से तो मैं आपको जरूर दिखाऊंगा बहुत ज्यादा पानी गिर रहा है अभी तक हमने सुना था मतलब का नाम क्यों सुना था लेकिन आज मैं उस जगह पर जा रहा हूं जहां गौतम बुद्र का जनम हुआ था और मैं आपको स्टेप बाइस्टेप पूरी हिस्टी बताऊंगा क्यों कंचन हिस्टी तो लोग वहां भी पढ़ लेंगे गूगल पर लेंगे मतलब बेसी बेसी जनकारी बगल से देखिए खलका सब्सक्राइब का आनंद उठा रहे हैं अब बगल से यह वहां से बना हुआ है तो आप इस पर बैट के भी यहां तक आ सकते हैं मतलब जो गेट नमबर वन हैं वहां से आप अगर चाहो तो बोट के जडिये भी आप यहां पे गेट नमबर फाइप आ सकते हो जहां सापको कट लेना होगा अंदर जाने के लिए तो ठीकर हम बात भी लेंगे पहले मैं आपको देखा देता हूं तो यह कुछ इस तरीके से हैं दसे ताज महल आप जाते हो सामने आपको हलका सा वह दिखा जाता है और दूसरी साइड सामने पानी बढ़ा रहता है दोनों साइड बग आते हैं कि आप बोटिंग के माद्यम से नहीं आना चाहते हैं तो आप पैदल भी वाक करते हो इधर से आ सकते हैं इधर से आ सकते हैं जादा है बोर चलाने के लिए यह आप उतर सकते नीचे ठीक है चलो जोथ जलती रहती हमने साच विसवा गंटे यह है माया देवी यहां पर डोन उड़ाना बिलकुल मनाई है जहां पर उनका जन्म प्रका बिलकुल माया देवी टेमपल है यह गौतंबुर के मम्मी के नाम है जहां पर लूंबनी का सेलफी पॉइंट बना हुआ है इधर भी इधर कंस्रेक्शन का काम चल रहा है और इधर कोई नदी है यह इखो इदर से कहीं कौन सी नदी यह नहीं पता है, ये वाली नहीं वह अलग है वह लग है वह उधार लगाएंगे और यह देखो यहां से लोग जा रहे हैं दोनों तरब पेर लगाए लाइट लगी है सुबम कहा रहे गया धर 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 धराम दोनों तरब पानी बरा इसके वज़े सोट ठंडा लग रहा है जरू भी पानी बरा है पता है यह जो प्लेस है यह meditation के लिए बनाए गया है लोग आए सांती से यहां रहें जब तक रहना है राम से उसके बाद फिर जाएं इसलिए ना मतलब दोनों तरफ पानी हो मतलब इसको उसी इसाब से बनाए गया है कि लोग यहां फालतू बाइट के चिल्ला चोड़ना करें ओके जी तो हम वहां पहुचे हैं जहां से टिकेट मिलता है यह देखो यह है टिकेट काउंटर इदर और वहां से इंट्रीगेट है सामने चिक पोस्ट दिखाई दे रहा है यह वाला फिर यहां से अंदर जाएंगे तो यह जो टिकेट काउंटर है यहां से टिकेट लेना है, और अगर आप नेपाल के हो तो नेपाली 20 rupes, अगर आप इंडियन हो तो इंडियन 40 rupes तो ये अंकल जी ने बताया है पर अभी टिकेट लेने गये हैं, वो वहाँ पर खड़े हैं, वहीं चल के दिखाते हैं यह देखो जी, लुम्बनी मिकास, कोस, पवीत रुद्धान, लुम्बनी, मतलब इसका जो कितना प्राइस है, वो लिका हुआ है भारती नागरी के लिए, और नेपाली नागरी के लिए, पंचाम रुपए, कितने रुपए लिए है एक लोगों का, इंडिया लुपए नेकर यहां से हमको इंट्री करना है, प्लीज रुम्यूव यूर सूज, उतार के जाना पड़ेगा, खाली वीजियो आना पड़ेगा, इस प्रोटे तो में टिक टॉक, हम टिक टॉकर नहीं है, तो यह है, चूता चपल स्टैंड, फ्री ओफ कोस्ट, जल्दी जल्दी उतारो, आ यहां बाईयों, मास्क पहनो, जूता उतारो, कहां गया सुबं, मुझे पाईने रहाओ, थंडा रहा है, अभी हमने सूज उतार दिया है, और शॉक्स पहने के जा रहा है, नीचे बहुत तेज गल रहा है, बस नीचे कहीं पानी ना मिले, वन्ना मेरे शॉक्स भिग जाएं हाँ, क्या कंचन? हाँ, कंचन भी देखो, एरी पे, यह देखो, एरी पे, यह देखो, एरी पे, चलो भाई, यह है इंट्रिगेट वे टू माया देवी टेमपल, इधर जाना हमको माया देवी टेमपल के लिए, अब यह देखा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, तो असानली ह हम वहाँ पहुच गये हैं, जहां गौतम बुद्ध का जनम हुआ था, हमारे भाग खुले, जो हम गौतम बुद्ध के जनम इसल पे आए, तो इधर है माया देवी टेमपल, अंदर पतानी वीडियो से लाओ है की नहीं, और क्या बताएं, इतना ज्यादा कोहरा है, ऐसे जै अधने को मिल रही है, लाइफ में फस्ट टाइम ऐसा एक्सपीरियेंस काफी अच्छा लग रहा है, तो फिलाल हम मंदिर से निकल गए है, यह पीछे रहा मंदिर इसमें फोटो एलाओ नहीं था, तो इसलिए हम लोग वहां रिकॉर्ड नहीं किये है, वहां पर नौर्मली जैसा घर बना रहा होगा गिर गया है तो वहीं उसको समहाल के रियल मतलब है, रियल है, उसके अंदर लोग अपना जाके माथा टेक रहे हैं, जो विष्लम पीला वस्त चड़ा है, उसके बाद जो उनकी विष्लम विष्लम वांग रहे हैं, तो अगर सान नाथ जाओगे न तोड़ा बड़ा है यह जो हिस्सा है ना यह हिस्सा काफी बड़ा है सानात में क्या है इस फ्लैग है बुद्धा का सब्सक्राइब कुछ ऐसे अपने मन से पीला वस्तर का यह रोप शिक्स इस लुपा सेकंड सेंचुरी का है यह देखो जी इस पर चलेंगे तो गिला नहीं होगा पैर ठंडा नहीं लगेगा बाकी इदर तो सब बोस पड़ा हुआ है नो टिक टॉक टॉक वाले हां लाउड न यह देखो भाई यह है माया देवी टैंपल वहां से निकल के से घूम के हम लोग इधर से यहां हैं यह बना है कुंड चोटा सा और इधर जो लोग जोत वगेरे जलाते हैं यहां पे इमको जलाना रहते हैं यह देखो प्रात्मा करारे हैं लोग असो का पिलर यह सो का पिलर चलो हो के जी तो मिदर से इंटरी किये थे और इदर से घूम के ऐसे ऐसे फिर इदर ही आ गए हैं और अब हम यहां से निकल रहें माया देवी टेंपल से तो चलो फटा-फट सूच पहिंते हैं हालत खराब हो गई ठंकी वज़े से और अभी तक आ रहे थे तो यह सामने स्टाइचू बना है जो कि थाइलेंड के लोगों ने विजिट किया था तो उस टाइम बना था यह 12 में तो जारे टाम पहले सिद्धार्थ था पहले राजा थे अब पूरी स्टोरी जो है वह आप लोग को पता यह नहीं बच्पन से सभी पढ़ते तो वहीं इनका नाम लिखा है और यह जो स्टाइचू बना है यह 2012 में कुछ साइलेंड के लोग आयते तो उनके द्वारा यह बनवाया गया यहां पर बदला ब्रेनुएट किया गया है यहां पर कुछ हिष्टी लिखी हुई है आप चाहो तो पर्ड़ करते हो यह दो यह लिखा हुआ है जो उनके रियांत है तो क्या बात है हृँ फोगां तानी के अख देंड है कि सबोन का सभी सभीच हों फोगाल चलो कोई में राट वयादंधि रहती सभी सुपी हों सभी निरोग हों सभी एक दूसरे को कल्यान की दुखी से देखे किसी को किसी प्रकार का कश्ट ना हो यह हम खुद से बताये वह सभी से यह घुज्य आरे से ही। और मतलब नौलेज इकठा करें जादा जादा चीजों को जाने ओके जी फिलाल हम आ गए अपनी गाड़ी के पास में देखो इती गंदी है और फिलाल हम निकल रहे हैं अपनी घर की तरफ सीधे जौनपूर की तरफ तो यह वाला व्लॉक करते ही यही पर खतम आई होप आपक चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और मिलते हैं आप से नेक्श वाली वीडियो में तब तक कि लिए बाइबाइए